Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं class 12 की english से जो आपका चैप्टर है lost spring, इसका जो Part 1 है वो आपको करवाने वाला हूँ, जिसमें आपको साहेब आलम की स्टोरी पढ़ाई जाएगी। ठीक है, साहेब आलम वाली स्टोरी हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, मुकेश वाली स्टोरी हम उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे और easy summray होगी, free pdf notes भी आप सभी को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाया जाए। अगर आपको कुछ भी पूछना है या आपकी कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने दिया हुआ है। और अगर आपको हमारे free pdf notes डाउनलोड करने हैं तो उसके लिए आप टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करें। टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको class 12 E S P new group search मारना है। ठीक है, यहाँ पे ही आपको सारी फ्री पीडीएफ्स प्रोवाइड करवाई जाएंगी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने इंट्रोडक्शन की तरफ। सो lost spring क्या है कि जो कुछ गरीब बच्चे होते हैं जो बहुत ज़्यादा पॉवर्टी में रहते हैं, ठीक है, और मतलब कुछ ऐसा है कि उनका बचपना, देखो बचपन है ना वो स्प्रिंग के सीज़न की तरह होता है जो बहुत सुंदर होता है, लेकिन ये जो बचपना इनका इनसे छीना जा चुका है क्योंकि ये बेचारे बच्चे कुछ ना कुछ काम में इनको लगा दिया गया है बचपन से ही, तो काइंड ऑफ इनका जो स्प्रिंग है वो खो चुका है, यानी कि बचपना खो चुका है, इसलिए टाइटल है lost spring. सो जो ये इतनी ज़्यादा एक्सप्लॉइटेशन वाली लाइफ जी रहे हैं, पॉवर्टी में जी रहे हैं, वो हमें बताया जा रहा है। सो इसके अंदर दो स्टोरी हैं, मैंने आपको बताया था, एक साहिब आलम की स्टोरी है और एक मुकेश की स्टोरी है। तो इनके बचपन में कितना ज़्यादा इनके ऊपर प्रेशर आ गया है वो हम समझेंगे। ओके, सबसे पहले we are going to talk about Saheb Alam, जो कि इस स्टोरी का मेन प्रोटैगनिस्ट है या कह सकते हो मेन कैरेक्टर है। साहेब एक रैग पिकर है। रैग पिकर कौन होते हैं? जो लोग कूड़ा बीनते हैं। सो जो ऑथर है अनीस जंग, वो ये बताते हैं कि वो, अ, देखती है एक लड़के को हर सुबह, हर मॉर्निंग एक साहेब नाम का लड़का उनको दिखता है आते जाते, और वो देखती है कि she always found him with his friends, वो हमेशा साहेब अपने दोस्तों के साथ जो है कूड़ा बीनता हुआ नजर आता है, और ऐसा लगता है मानो वो कोई सोना ढूंढ रहा हो, कू-, कूड़े के अंदर कोई सोना पड़ा हो, इतने मतलब इंटरेस्ट के साथ वो उसमें ढूंढ रहा होता है। So when he was asked, uh, so when he was asked the reason of rag picking, जब यहाँ पे ऑथर ने पूछा साहिब आलम से कि भाई तुम रैग पिकिंग क्यों करते हो, तुम कूड़ा क्यों बीनते हो, तुम स्कूल क्यों नहीं जाते, सो उसको बताया जाता है कि कोई स्कूल नहीं है मेरे आस पड़ोस में। साहिब आलम कहता है ऑथर को कि सुनिए मैम, मेरे आसपास कोई स्कूल नहीं है, इसीलिए मैं रैग पिकिंग करता हूँ, इसी से हमारा गुजारा चल रहा है और मैं एक बहुत ज़्यादा गरीब फैमिली से आता हूँ। ठीक है, ऐसा वो बताता है। So she on a lighter note, बहुत हल्की आवाज़ में यहाँ पे ऑथर ये कहती है कि मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं, अ, स्कूल स्टार्ट करूँगी तुम्हारे एरिया में बहुत जल्दी। ठीक है, और वो आगे कहती है कि भाई, अ, जब साहिब ये सब सुनता है तो वो बहुत हैप्पी हो जाता है और ये जो आइडिया है आ, मतलब उसके दिमाग में यही आता है कि चलो अब मेरे भी आसपास कोई स्कूल वगैरह खुलने वाला है। तो आगे क्या होता है कि आ, ये सिर्फ बातों बातों में बोला था ऑथर ने कि मैं स्कूल खोलने वाली हूँ, असलियत में उसने ऐसा कुछ नहीं किया। तो उसको बहुत एम्बेरेसिंग फील होता है कि मैंने झूठा वादा कर दिया बेचारे लड़के से, मैं कोई स्कूल तो खोल नहीं पाई, स्कूल खोलने का वादा था और वो वादा पूरा नहीं हो पाया, ठीक है। तो उसको बहुत एम्बेरेसिंग, बहुत अजीब सा फील होता है, मैं कैसे साहिब को फेस करूंगी। सो, अब क्या होता है, जब साहिब से पूछा जाता है कि अपना पूरा नाम बताना, वो कहता है मेरा पूरा नाम है साहिब ए आलम, जिसको आप देखोगे इसका लिटरल मीनिंग होता है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, यानी कि पूरी दुनिया का लॉर्ड। तो ये तो बिल्कुल आयरनी हो गया कि भाई नाम उसका साहिब आलम, काम कर रहा है वो कूड़ा बीनने का। So the author was utterly shocked, बहुत शॉक लगता है ऑथर को ये सुन के कि भाई नाम का तो मतलब है lord of the universe and काम क्या कर रहा है, रैग पिकिंग का, कूड़ा बीनने का। However the destitute meandered on roads with other barefoot underprivileged boys like him. इसका मतलब है कि वो देखती थी कि और भी कुछ ऐसे अंडर प्रिविलेज्ड लड़के हैं जो बेयरफुट यानी कि नंगे पांव वहां पे घूमते थे, ठीक है, इधर और इधर घूमते रहते थे सड़कों पर, जो उसके साथी थे। सो साहिब आलम भी उन्हीं में से एक था। तो अभी तक हमें इतना समझ में आया है कि साहिब आलम जो है एक सीमापुरी का रहने वाला रैग पिकर है और सिंपली अपनी वो जो है मतलब जीवन में क्या करता है, कूड़ा बीनता है, सुबह सुबह निकलता है अपने दोस्तों के साथ, नंगे पांव निकलता है वो भी, ठीक है। तो अब आगे की स्टोरी समझते हैं। Rag pickers. So the author talk to the other companions of Saheb, जो साहिब के साथ बाकी लड़के थे ऑथर उनसे बात करती है। So one of the barefoot boys stated that, एक जो नंगे पांव लड़का खड़ा था वो ये कहता है कि his mother would not bring his chappals down from the shelf, ठीक है। अब वो ये कहता है कि भाई मेरे पास चप्पल नहीं है, और one of them was wearing shoes but they did not match. वो कहता है कि मेरी जो मम्मी है ना वो चप्पल मेरे लिए नहीं ला पा रही है, और दूसरा जो है उसने पैरों में जूते तो पहने पर एक जूता अलग कलर का है दूसरा अलग कलर का है, यानी कि जूते का कलर मैच नहीं कर रहा था। सो कहने का मतलब है कि इतने गरीब हैं कि पैरों में पहनने के चप्पल नहीं है, और अगर किसी ने जूता वगैरह पहना भी है ना तो वो भी अलग अलग है। तो another boy who never had a footwear, एक लड़का ऐसा भी था जिसने कभी फुटवेयर ही नहीं पहना, कभी कोई जूता चप्पल कुछ नहीं पहना। वो विश करता है कि he had a pair of shoes, वो इच्छा उसके अंदर ये इच्छा है कि भाई काश मेरे पास भी एक जूते का जोड़ा होता, मैं भी काश जूता पहन पाता। समझ रहे हो आप कितनी ज़्यादा गरीबी है, कितने ज़्यादा ये लोग परेशान हैं सीमापुरी के, और ये बच्चे बेचारे छोटे छोटे से, इनका खेलने कूदने की इनकी उम्र है, और ये क्या कर रहे हैं, कूड़ा बीन रहे हैं, पैरों में इनके जूते चप्पल भी नहीं है।
सीमापुरी के बारे में और कुछ बताता हूँ। सो ज़्यादातर जो बांग्लादेश से इमिग्रेंट्स आते हैं, आपको पता होगा ना 1971 के बाद क्या हुआ था, बहुत सारे बांग्लादेशीज जो हैं वो दिल्ली में आ गए थे, जो दिल्ली के बॉर्डर वाले एरिया हैं सीमापुरी वगैरह, तो वहाँ पे ये लोग रहने लगे थे। सो ये इनका एक प्लेस बन गया, एक हब बन गया था जितने भी बांग्लादेशी होते हैं। सो ये लोग ज़्यादातर जो साहिब आलम और उनके रिलेटिव्स जो भी आसपास के हैं ना, वो मोस्टली बांग्लादेश से आए हुए हैं। So they live in huts, झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं वो, मिट्टी की झुग्गी झोपड़ियाँ, टीन की छत है, तारपुलिन की, कोई सीवेज कोई ड्रेनेज सिस्टम नहीं है, कीचड़ पानी गंदगी बहुत ज़्यादा रहती है, हमेशा पानी बिखरा रहता है। सीमापुरी दिल्ली के मैप में कहाँ है? एकदम बॉर्डर पे है। देखो आपके सामने दिल्ली का मैप है और यहाँ पे सीमापुरी को आप देखोगे ना, बिल्कुल बॉर्डर का एरिया है। और ये सभी जो ज़्यादातर इमिग्रेंट्स हैं ये बांग्लादेश से आते हैं, ठीक है। और ये जब से आए हैं ये वापस जा ही नहीं रहे हैं, ये यहीं पर बस चुके हैं अब और इनका जीवन अब यहीं से ही है। देखो ये इनका घर है, कैसे कच्चे झोपड़ी झुग्गी झोपड़े में रहते हैं, कूड़ा कूड़ा चारों तरफ, टीन की तारपोलिन की छत है इनकी। और ये आप सभी देख सकते हैं कि कैसे सीमापुरी के घर होते हैं। अब ये जो लोग रहते हैं रैग पिकर, इनके पास कोई डॉक्यूमेंट वगैरह इतना ठोस पुख्ता सबूत नहीं है। अब ये क्या करते हैं, इनके लिए खाना ज़्यादा ज़रूरी है, आइडेंटिटी ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे ये एक बात बोलते हैं कि साहब हमें ज़िंदा रहने के लिए खाना चाहिए, हम डॉक्यूमेंट्स का क्या करेंगे। सो, वो क्या करते हैं, उनके पास they prefer to stay in such an area without the basic amenities. वो एक ऐसे एरिया में रह रहे हैं जहाँ जो बेसिक सुविधाएं होती हैं, जो बेसिक एमेनिटीज़ होती हैं, वो भी उनको नहीं मिल रही हैं। And as they are not sleeping hungry and are not starving, वो कहते हैं कि बेशक से कोई सुविधा मिले या ना मिले, पर हम भूखे तो नहीं सो रहे, है ना। हम ऐसे तो नहीं है कि हम भूखे मर रहे हैं, हम कुछ भी कर रहे हैं पर हम भूखे नहीं सो रहे। ये उनका एक तर्क है, एक फैक्ट वो दे रहे हैं कि भाई हम अगर हमें जब तक खाना मिल रहा है वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आइडेंटिटी, सुविधाएं ये सब हमें नहीं चाहिए। So as their children grow up, जब उनके बच्चे बड़े होते हैं वो भी अपने माता पिता के साथ रैग पिकिंग की जो कला है, जो कूड़ा बीनने की कला है, उसी में शामिल हो जाते हैं। तो यही एक साइकिल इनका चलता आ रहा है, चलता आ रहा है। कूड़ा बीनना, बच्चों को भी वही सिखाना, फिर आगे वो बच्चे बड़े होंगे, फिर वो नशेड़ी बनेंगे, फिर वो आगे शादी करेंगे, फिर उनके बच्चे होंगे, फिर वो भी कूड़ा बीनेंगे। ये साइकिल इनका खत्म ही नहीं हो रहा है। ओके, गार्बेज यानी कि जो कूड़ा होता है ना, वो उनके लिए मानो कि कोई सोने के समान है। जैसे उनकी कोई मतलब कहते हैं ना लॉटरी लग गई है, उनको कभी-कभी ऐसा लगता है, क्योंकि कूड़ा बीनते समय ना कभी कोई सिक्का मिल गया, कभी कोई नोट निकल गया कूड़े में से, तो उनका दिन बन जाता है। सो, इसलिए कभी-कभी कूड़ा ऐसा लगता है कि बहुत चमत्कारी, मतलब कुछ ऐसा हो कि हाँ आज तो हमारा दिन बन गया, कूड़े में से हमें ये मिल गया। समटाइम्स उनको क्या कॉइन्स वगैरह मिल जाते हैं, जिससे क्या होता है उनको सरप्राइज मिलता है एकदम से कि मान लो कोई साहिब आलम जैसा बच्चा है, कूड़ा बिन रहा है, हाथ मारते मारते अगर कोई पाँच का सिक्का मिल गया तो उस बेचारे का दिन बन गया, वो जाके कुछ उसका कुछ करेगा।
अब वहाँ पे एक टेनिस का गेम चल रहा होता है। एक और बात यहाँ पे जो है वो बताता हूँ आपको। साहिब आलम जो है उसको टेनिस बहुत पसंद था देखना, खेल तो नहीं पाया बेचारा कभी क्योंकि गरीब था बहुत ज़्यादा, दूर से खड़ा होकर देखता था, टेनिस कोर्ट के बाहर खड़ा होता था। So he used to stand outside the fenced gate of neighbourhood club, जो नेबरहुड पड़ोस का जो क्लब था और उसकी जो फेंसिंग करी हुई थी, यानी कि जो दीवारें करी हुई थी, दीवार के बाहर से खड़ा होकर वो देखता था कि अंदर टेनिस का गेम चल रहा है। बहुत उसको अच्छा लगता था। और वो देखता था दो यंग जो आदमी हैं वो टेनिस खेलते हैं, और वो कहता था कि कभी-कभी ना मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि कैसे वो एकदम स्विंग करते हैं टेनिस खेलते हुए, बहुत उसको पसंद था। और उसको टेनिस वाले जो जूते होते हैं वो बहुत अच्छे लगते थे। साहिब आलम कहता है काश मेरे पास भी ऐसे जूते होते जो ये टेनिस वाले लोग पहनते हैं। सो, एक तो वो टेनिस खेलना चाहता था, और इसके अलावा उसको ना एक जोड़ा मिल गया टेनिस के जूतों का जो किसी का रिजेक्ट किया हुआ था, किसी ने फेंक दिया होगा कूड़े में और उसको मिल गया। तो वो उसने जब टेनिस का जूता पहना, उसको अब लगता है कि काश मैं टेनिस खेल पाऊं, मेरा तो सपना सच हो गया, मेरे पास तो टेनिस वाले जूते आ गए। तो उनको यही लगता है भाई जो बेचारा बच्चा हमेशा नंगे पैर घूमता था रोड पे कूड़ा बीनता हुआ, आज उसको एक टेनिस का जूता मिल गया तो उसके लिए तो समझो सपना सच हो गया। सो, क्योंकि टेनिस खेलना तो उसकी रीच से बाहर था, लेकिन जूते तो वो पहन सकता था। तो कुछ ऐसे टेनिस के जूते होते हैं जो टेनिस प्लेयर पहनते हैं खेलते टाइम, ठीक है। तो ये साहिब आलम को जब मिले ना, चाहे बेशक से वो फेंके हुए थे किसी के, पर उसको वो बहुत अच्छे लगे पहन के। अब एक टाइम ऐसा आता है, देखो एक चीज का डिफरेंस समझ लो, चाहे बेशक से साहिब आलम एक कबाड़ी है, कूड़ा बीनने वाला है, पर वो किसी के अंडर काम नहीं करता था, वो किसी को जी सर नहीं कहता था, वो अपना झोला लेके चलता था, कूड़ा बीनता था और आ जाता था, कोई उसको ऑर्डर नहीं करता था। लेकिन अब क्या हुआ, साहिब आलम की जितनी फ्रीडम थी वो खत्म हो गई, क्योंकि अब वो एक चाय की दुकान पे काम करने के लिए लग गया। होता क्या है, उसको एक नई जॉब मिलती है, एक टी स्टॉल पर चाय की टपरी थी, वहां पे उसको आठ सौ रुपये मंथली मिलते थे। अब पहले तो क्या था कि वो जब मर्जी निकल लेता था कूड़ा बीनने, अब भाई उसको टाइम से जाना है, टाइम से आना है, जैसा उसका मास्टर बोलेगा वो सुनना भी है। सो आठ सौ रुपये महीने की ये जॉब मिल गई उसको, और उसको खाने के लिए कुछ मील्स वगैरह मिल जाती थी, लंच डिनर वगैरह उसका वहाँ हो जाता था। तो पैसे तो मिल रहे थे, जॉब भी मिल गई थी, पर जो उसकी हैप्पीनेस थी ना वो उससे छिन गई। वो अनहैप्पी हो गया, क्योंकि अब वो अपना खुद का मास्टर नहीं था। जो खुद का काम वो करता था कूड़ा बीनने वाला, उसमें किसी को मतलब ये समझ लो उसको कोई टेंशन नहीं होती थी, वो जब मर्जी जाता था, जब मर्जी आता था, जितना मर्जी कमाता था। पर अब जब से वो चाय की दुकान पे लगा ना, तो समझ लो ये जो चाय का कैनिस्टर है ये बहुत ज़्यादा भारी लगने लगा उसे। ओके, सो अब उसका जो स्टील वाला जो कंटेनर था या फिर जो उसका कनिस्तर था वो उसको ना बहुत भारी लगने लगा अपने कूड़ा बीनने वाले बैग से। वो कूड़ा बीनने वाला बैग उसे ज़्यादा हल्का लगता था अब कि भाई काश मैं कूड़ा ही बीनता रहता, मैं तो गलत जगह फंस गया। अब तो एक तो मेरा कोई मालिक भी है, ऊपर से इतना भारी भारी ये उठाना पड़ रहा है और मेरी सारी फ्रीडम भी ख़त्म हो गई है। तो वो कहता है कि मैं अपना खुद का मास्टर अब नहीं रहा, नो लॉन्गर ऑन मास्टर, अब मैं अपना खुद का मास्टर नहीं हूँ, मीन्स मेरी फ्रीडम गई और मेरा काम धंधा जो खुद का था वो ज़्यादा अच्छा था। ठीक है, ये चाय का कनस्तर अब उसको उठा के सबको भाई चाय पिलाता है, जी सर जी सर कहता है, सो यही है। ठीक है, तो साहेब अब अपना खुद का मास्टर नहीं था। इसी के साथ ये साहिब आलम की स्टोरी ख़त्म। आपको समझ आ गया होगा कि वो एक गरीब बच्चा था और किस तरीके से वो सफ़र कर रहा है। तो इसी के साथ वीडियो ख़त्म है। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और फीडबैक देने के लिए कमेंट बॉक्स में जाएं और वीडियो को शेयर कर दें। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।